नमस्कार दोस्तों, तो हर महीने की तरह इस महीने भी मैं लेके आ चुका हूँ upcoming smartphones of the month. और ये जो मार्च महीने पे जितने सारे स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है, मुझे लगता है कि इस साल और कोई महीने पे इतने सारे स्मार्टफोन लॉन्च नहीं होगा। मिनिमम 25 अलग अलग स्मार्टफोन इंटरनेशनल और इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाला है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कौन कौन से स्मार्टफोन एग्जैक्टली इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा, कौन कौन से स्मार्टफोन इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च होगा और कौन कौन से और स्मार्टफोन लॉन्च होने के र्यूमर है। हम यही सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई बात का। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGET WORLD चैनल पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो हमारे इस अपकमिंग स्मार्टफोन्स लिस्ट के जो पहला स्मार्टफोन वो दरअसल है Realme 30 और 30A, जो कि आज से एग्जैक्टली दो दिन बाद लॉन्च होने वाला है। एक में आपको मिलेगा एच डी प्लस डिस्प्ले, दूसरे में मिलेगा full H D plus display. जो लोअर मतलब थर्टी ए उसमें आपको मिलेगा हीलियो जी एट्टी फाइव और नार्जो थर्टी प्रो उसमें आपको मिलेगा डायमेंसिटी आठ सौ you. Thirty ए में आपको मिलेगा six thousand M H battery, thirty में आपको मिलेगा five thousand M H battery. एक में मिलेगा डुअल कैमरा, एक में मिलेगा क्वाड कैमरा। ये जो नार्जो थर्टी प्रो इसका मार्केट में प्राइस होगा पंद्रह हजार और जो Realme Narzo thirty A इसका प्राइस होगा नौ हजार रुपए। इसके बाद Xiaomi की तरफ से आने वाला है Redmi K40 और K40 Pro दोनों स्मार्टफोन आएगा। इसी हफ्ते लॉन्च होने वाला है चाइना पे और कहा जा रहा है कि अगले ही महीने इंडिया पे भी लॉन्च होगा। लेकिन जब ये स्मार्टफोन इंडिया पे लॉन्च होगा इसका नाम थोड़ा सा चेंज होगा, जो कि होगा Poco F2। तो Redmi K40 या फिर K40 Pro में हमें देखने को मिलेगा फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जिसका रिफ्रेश रेट होगा 120 हर्ट्ज और इस प्राइस रेंज का पहले ऐसा स्मार्टफोन होने वाला है जिसमें आपको सैमसंग ई फोर क्वालिटी का डिस्प्ले देखने को मिलेगा। इसका जो K40 वाला वेरिएंट उसमें आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 870, जो K40 Pro उसमें आपको देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट। दोनों पे आपको four thousand five hundred M H battery देखने को मिलेगा। और जो कैमरा आप पिक्चर में ही देख सकते हैं, ट्रिपल कैमरा देखने को मिलेगा। और आप लेफ्ट साइड में जो पिक्चर देख रहे हैं यही दरअसल है Redmi K40 का डिजाइन, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का डिजाइन है। अगर प्राइस के बारे में बात करें, Redmi K40 India पे लॉन्च होगा 22 से पच्चीस हजार के बीच में और Redmi K40 Pro India पे लॉन्च होगा 32,000 के थोड़ा सा ऊपर। इसका नेक्स्ट सीरीज जो कि है Redmi Note 10 सीरीज, इसके अंदर टोटल तीन स्मार्टफोन आएगा, Redmi Note 10, 10 Pro और 10 Pro Max, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, आई बटन में देख सकते हैं। और आप इस लेफ्ट वाले पिक्चर में भी देख सकते हैं, यही दरअसल जो Redmi Note 10 Pro उसका रिटेल बॉक्स। इसमें आपको मिलेगा full H D plus one twenty Hertz refresh rate. तीन स्मार्टफोन में आपको क्वालकॉम के तीन प्रोसेसर देखने को मिलेगा। जो Redmi Note 10 उसमें देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन 678, जो Redmi Note 10 Pro उसमें मिलेगा स्नैपड्रैगन 732G और जो Pro Max उसमें आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 768G। तीनों के तीनों स्मार्टफोन में आपको आपको five thousand M H battery मिलेगा, जो Redmi Note 10 उसमें मिलेगा 48 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप, जो प्रो वेरिएंट उसमें मिलेगा 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप और जो प्रो मैक्स उसमें आपको मिलेगा 108 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप और प्राइस होगा चौदह हज़ार से लेके बाईस हज़ार रुपए के बीच में। इसके बाद इसी महीने एक और स्मार्टफोन आने वाला है Realme की तरफ से, जिसका नाम होगा Realme GT और उसके साथ Realme GT Pro। Left side में देख सकते हैं ये स्मार्टफोन दिखने में बिल्कुल ऐसा है, मतलब हम कह सकते हैं कि डिजाइन तो इसका बहुत ही बढ़िया है। इसमें आपको मिलेगा full H D plus OLED display और ये दुनिया का पहला ऐसा स्मार्टफोन बनेगा जिसमें आपको 160 हर्ट्ज रिफ्रेश देखने को मिलेगा। इसका प्रोसेसर होगा Snapdragon triple eight, five thousand M H battery. उसके साथ Realme की तरफ से पहला स्मार्टफोन होगा जिसमें आपको 125 वाट का फास्ट चार्ज देखने को मिलेगा। उसके साथ पीछे आप देख सकते हैं ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और इसका प्राइस होगा 35,000 से ऊपर जब इंडिया पे लॉन्च होगा। इसके बाद गेमिंग वर्ल्ड का सबसे पावरफुल स्मार्टफोन जो कि ROG Phone 5, जो कि अगले महीने के शुरुआत पे लॉन्च होने वाला है। इसमें आपको देखने को मिलेगा full H D plus OLED display जिसका रिफ्रेश रेट होगा 144 hertz, Snapdragon triple eight processor, six thousand M H battery, उसके साथ 65 वाट का fast charge, triple camera, price होगा 45,000 रुपीज़ के आसपास। और आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं यही दरअसल ये जो ROG Phone 5 आने वाला है उसका ओरिजिनल पिक्चर। इसके बाद अगले महीने लॉन्च होने वाला है Mi 11 Pro और Mi 11 Lite, ये दो स्मार्टफोन। इसका जो Mi 11 Pro उसमें आपको मिलेगा 2K plus OLED display जिसका रिफ्रेश रेट होगा 120 हर्ट्ज, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर होगा, फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी होगा। इसमें आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप, उसके बाद वन ट्वेंटी जूम वाला लेंस भी देखने को मिलेगा और प्राइस होगा 52,000 रुपीज के आसपास। और जो Mi 11 Lite उसका प्राइस होगा 20 से 25,000 के बीच में जब इंडिया पे लॉन्च होगा। इसके बाद मार्च महीने के फर्स्ट या फिर सेकंड वीक पे इंडिया पे कॉन्फर्म आने वाला है Poco X3 Pro। कहा जा रहा है कि इसमें आपको देखने को मिलेगा full H D plus AMOLED display जिसका रिफ्रेश रेट होगा 120 twenty hertz, Snapdragon seven fifty G processor, six thousand M H battery, एक सौ आठ मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप और इसका प्राइस होगा तेईस हजार के आसपास। इसके बाद मार्च महीने पे confirm OnePlus nine series launch होने वाला है, मतलब OnePlus nine, OnePlus nine Pro और OnePlus nine AC या फिर लाइट एडिशन। पिक्चर में आप देख सकते हैं यही दरअसल है जो OnePlus nine Pro उसका डिजाइन। इसमें आपको देखने को मिलेगा two K plus one twenty hertz L T P O display, Snapdragon triple eight processor, five thousand M H battery, sixty five watt charger और ये दुनिया का पहला ऐसा स्मार्टफोन होने वाला है जिसमें आपको हैज़लब्लैड कंपनी की तरफ से आने वाला लेंस देखने को मिलेगा। और आप थोड़ा सा गूगल भी कर सकते हैं, ये हैज़लब्लैड कंपनी का जो कैमरा लेंस वो वर्ल्ड का सबसे महंगा कैमरा लेंस में से माना जाता है। इसलिए मुझे लग रहा है कि इस बार OnePlus 9, 9 Pro और 9 Lite तीनों का प्राइस बहुत ही ज्यादा होगा, क्योंकि ऑब्वियसली इसमें जो स्पेशल लेंस यूज किया गया है वो होगा एकदम हाई क्लास क्वालिटी का, और क्योंकि इसका कैमरा लेंस बहुत बढ़िया होगा तो इसलिए मुझे लग रहा है हो सकता है कि OnePlus 9 का क्वालिटी इस बार एप्पल या फिर सैमसंग के टॉप ग्रेड स्मार्टफोन के जैसा ही होगा। इसके बाद हम बात करते हैं ओप्पो के बारे में। ओप्पो लॉन्च करेगा अपना Oppo F19 और F19 Pro। इसमें आपको मिलेगा full H D plus ninety hertz AMOLED display, कहा जा रहा है कि ये दुनिया का पहला स्मार्टफोन बनेगा जिसमें आपको डायमेंसिटी 1100 वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा, चार हज़ार दो सौ M H battery, sixty five watt fast charge और इसमें आपको सोनी का एक स्पेशल 50 मेगापिक्सल का लेंस देखने को मिलेगा और प्राइस होगा बाईस हज़ार के आसपास। और आपको तो पता ही है ओप्पो अपना जो एफ सीरीज का स्मार्टफोन वो गारंटीड इंडिया पे लॉन्च करता है, मतलब ये वाला स्मार्टफोन भी इंडिया पे हंड्रेड परसेंट आएगा। इसके बाद ओप्पो के सबसे बढ़िया स्मार्टफोन जो कि है ओप्पो फाइंड एक्स थ्री वो भी लॉन्च होने वाला है। इसमें आपको मिलेगा three K one twenty hertz OLED display, Snapdragon eight seventy processor. मतलब देख सकते हैं कि अगले महीने स्नैपड्रैगन 870 के साथ बहुत सारे स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है। उसके साथ चार हज़ार दो सौ M H battery, sixty five watt fast charge और इस स्मार्टफोन का एक और फीचर है कि दुनिया का पहला स्मार्टफोन होने वाला है जिसमें आपको माइक्रोस्कोपिक लेंस मिलेगा। अब ये माइक्रोस्कोपिक लेंस क्या होता है? मतलब ये माइक्रोस्कोपिक लेंस एक ऐसा लेंस होने वाला है जिस, जिससे हम शायद इंसान के स्किन या फिर धूल को भी आसानी से देख पाएंगे और इसका प्राइस होगा फिफ्टी फाइव थाउजेंड से ज्यादा। इसके बाद सैमसंग अपने दो स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है, उसमें से एक होगा गैलेक्सी A fifty two five G, इसमें आपको full H D plus super AMOLED display मिलेगा, Snapdragon seven fifty G processor, six thousand M H battery, twenty five watt fast charge, quad camera और इसका प्राइस होगा ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज के आसपास। और इसके साथ गैलेक्सी A seventy two five G आएगा, वही एग्जैक्टली सेम स्मार्टफोन, बस जो प्रोसेसर वो होगा स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी। इसके बाद आईक्यू की तरफ से एक स्पेशल स्मार्टफोन आने वाला है जिसका नाम होगा आईक्यू नियो फाइव। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका डिजाइन बिल्कुल ऐसा है, इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, एक और स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी फाइव वाले फोन होने वाला है। कितने में इसका बैटरी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, बस इसमें आपको 66 वाट का फास्ट चार्ज मिलेगा। प्राइस कहा जा रहा है कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास होगा। इसके बाद शाओमी की तरफ से गेमिंग स्मार्टफोन भी आने वाला है जिसका नाम है ब्लैक शार्क 4। इसका डिजाइन भी आप देख सकते हैं। इसमें आपको मिलेगा full H D plus OLED display जिसका रिफ्रेश रेट होगा one forty four hertz, Snapdragon triple eight processor, four thousand five hundred M H battery, one twenty watt का फास्ट चार्ज और कितने मेगापिक्सल का कैमरा होगा अभी तक इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है और प्राइस होगा फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज के आसपास। तो अभी अभी मैंने आपको जो भी स्मार्टफोन के बारे में बताया ये तो एकदम कॉन्फर्म हो चुका है, मतलब एक गारंटीड लॉन्च होने वाला है। लेकिन इसके बाद आपको मैं कुछ स्पेशल और स्मार्टफोन के बारे में बताऊंगा जो कि इंडिया पे आएगा और लॉन्च होने की उम्मीद है। इस लिस्ट में आप देख सकते हैं ये सभी स्मार्टफोन है मोटोरोला के तीन जो कि G thirty, G forty, G hundred और ये जो मोटोरोला जी हंड्रेड ये दरअसल मोटो एज एस का इंडियन वाला वेरिएंट है। ये जो मोटो जी फोर्टी ये दरअसल है मोटोरोला इबीजा और जो मोटोरोला जी थर्टी ये दरअसल है मोटोरोला कैप्री। सभी के सभी स्मार्टफोन के ऊपर मैंने वीडियो बना दिया है, आई बटन में देख सकते हैं। उसके ऊपर जो सबसे अवेटेड स्मार्टफोन जिसका नाम है Poco F2 वो भी लॉन्च होने वाला है और बहुत ज़्यादा चांस है कि मैंने कुछ देर पहले आपको जो Redmi K40 के बारे में बताया वही शायद इंडिया पे Poco F2 नाम से लॉन्च होगा। उसके बाद मार्च महीने पे Realme 8 सीरीज के ऊपर भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और कहा जा रहा है कि इस बार का जो Realme 8 Pro उसका प्राइस 20 से बाईस हज़ार के बीच में होगा। उसका मेन टारगेट होगा Redmi Note 10 Pro Max के साथ कॉम्पीट करने के लिए। और ये भी कहा जा रहा है कि आईक्यू कंपनी की तरफ से दो स्मार्टफोन इंडिया पे लॉन्च होगा, दोनों स्मार्टफोन मिड रेंज होगा और जिसका प्राइस होगा तेरह से पच्चीस हज़ार के बीच में।
उसके बाद गैलेक्सी के एफ सीरीज के अंदर एक और स्मार्टफोन आएगा जिसका नाम होगा एफ ट्वेंटी वन, बहुत ही बजट रेंज में आएगा, एक्सीनॉस एट फिफ्टी के साथ आने की उम्मीद है। उसके बाद माइक्रोमैक्स अपने फाइव जी स्मार्टफोन लॉन्च करेगा और वो भी दो फाइव जी स्मार्टफोन लॉन्च करेगा और मुझे जितना लगता है ये दोनों स्मार्टफोन डायमेंसिटी सीरीज के प्रोसेसर के साथ आएगा। उसके बाद लिनोवो अपने गेमिंग फ़ोन टू मतलब सेकेंड जनरेशन का गेमिंग फ़ोन लॉन्च करेगा और finally Infinix Note ten Pro certification side में आ चुका है, ये भी बहुत ही जल्द इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था मार्च महीने में बहुत सारे स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है, तो इतने सारे स्मार्टफोन मार्च महीने पर लॉन्च होने वाला है। अब देखिए ये तो एकदम कॉन्फर्म लॉन्च होने वाला है। अब हो सकता है कि कुछ स्मार्टफोन अचानक लॉन्च हो जाए, जैसे कि इन्फिनिक्स या फिर टेक्नो अपने कुछ स्मार्टफोन अचानक लॉन्च कर देता है, तो वो स्मार्टफोन भी आ सकता है। लेकिन इस वीडियो में मैंने आपको जो जो भी फोन के बारे में बताया वो तो एकदम कॉन्फर्म्ड है। वैसे इस वीडियो के नीचे आप मुझे बताइए कि आपको ये सभी स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन सबसे बढ़िया लगा या फिर आप कौन सा स्मार्टफोन के लिए वेट कर रहे हो, इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.